हेलो दोस्तों, मैं हूं ज्ञान और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी ट्रिक दोस्तों कि अगर आपका मोबाइल है जिसकी टच जो है ऑटोमेटिक काम कर रही है, ऑटोमेटिक मोबाइल जो है चल रहा है, तो इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है, इस तरह की प्रॉब्लम कैसे फिक्स करेंगे। जैसे कि मैं जो है मेरी अंगुली से जो है इसको चला रहा हूँ, लेकिन आपकी जो है स्क्रीन है जो है ऑटोमेटिक काम कर रही है, मतलब जो है उसमें कोई भी एप्लीकेशन ऑटोमेटिकल ओपन हो रही है, ऑटोमेटिकल चल रहा है आपका मोबाइल। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो के एंड तक जरूर देखें। अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को subscribe कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। तो अगर आपके मोबाइल की जो टच है जो ऑटोमेटिक काम कर रही है, तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको क्या करना है, तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको क्या करना है, मैं कुछ मेथड बताऊंगा जिनको आप अप्लाई करिए, आपकी प्रॉब्लम को फिक्स कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो आपको क्या करना है कि आपकी जो मोबाइल की टच है ऑटोमेटिक जो है वर्क कर रही है, ऑटोमेटिक चल रही है, तो इस तरह की प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल है जिसमें जो है यहाँ पर जो है दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, यहाँ पर पावर बटन और वॉल्यूम अप डाउन का। तो वॉल्यूम अप डाउन के बीच में और पावर बटन को दोनों को एक साथ प्रेस करिए तो आपका मोबाइल है जिसको जो ऑटोमेटिकल स्विच ऑफ होएगा कुछ टाइम में एंड अपने आप ओपन हो जाएगा। एक प्रोसेस तो ये होगी। तो इस प्रोसेस को करने के बाद अगर आपके मोबाइल में कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो वो ऑटोमेटिकल फिक्स हो जाएगी। आपके मोबाइल में कोई भी एप्लीकेशन, फोटो, वीडियो कुछ भी डिलीट नहीं होने वाला है इस प्रोसेस से। तो इस प्रोसेस को आप अप्लाई करिए एंड चेक करिए कि आपकी प्रॉब्लम फिक्स होती है नहीं होती ओपन होने के बाद। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी फिक्स नहीं होती तो फिर आपको क्या करना है, फिर आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में पावर बटन है इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है, ग्यारह सेकंड तक प्रेस रख करके रखना है। तो इससे आपके मोबाइल में कुछ फीचर ऑन होंगे, तो power off, restart, emergency call, media info. तो इसमें क्या करना है आपको यहाँ पर या तो रीस्टार्ट कर लेना, पावर ऑफ कर लेना। तो आपके मोबाइल को पावर रीस्टार्ट कर लेना है एंड जब रीस्टार्ट कर लेंगे, रीस्टार्ट करने के बाद जब आपका मोबाइल ओपन हो जाएगा तो ओपन होने के बाद अब जब आप देखेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी और आपकी प्रॉब्लम जो ऑटोमेटिक चल रहा था वो नहीं चलेगा। तो इन प्रॉब्लम से आपका मोबाइल है जो फिक्स हो जाएगी। अब अगर आपने इतना कर लिया, इसके बाद आपको करना है थर्ड मेथड, अगर फिर भी चलता है तो आपके मोबाइल के सेटिंग में जाना है एंड जाने के बाद सर्च बार में क्लिक करना है यहाँ पर एंड यहाँ पर आपको सर्च करना है सॉफ्टवेयर अपडेट, सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन या सॉफ्टवेयर अपडेट, और यहाँ पर जो है आपको सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन से रिलेटेड या सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पर आएगा डाउनलोड एंड इंस्टॉल, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपके मोबाइल में जो है सॉफ्टवेयर न्यू सॉफ्टवेयर अवेलेबल है क्या। तो अगर आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट का आ रहा हो तो आप अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को अपडेट करिए, फिर आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी फिक्स नहीं होती तो आपको लास्ट मेथड क्या करना है गाइस, आपके मोबाइल में जो है ये प्रॉब्लम इस वजह से भी देखने को मिलती है क्योंकि कई मोबाइल क्या करते हैं, कई मोबाइलों वाले कि जो है कोई ऐसे एप्लीकेशन को यूज कर लेते हैं या फिर ब्रॉडकास्ट कर लेते हैं जिसके जरिए आपका मोबाइल जो दूसरे मोबाइल में कनेक्ट हो जाता है। तो इससे क्या होता है कि आपका मोबाइल जो दूसरे मोबाइल में कनेक्ट हो जाता है तो होने के बाद क्या है कि उसको जो है दूसरा मोबाइल से एक्सेस होने लग जाता है, दूसरे मोबाइल से जो है वो चलने लग जाता है। तो आपको इस प्रोसेस को फिक्स करने के लिए क्या करना है, अपने मोबाइल को हार्ड रीसेट करना होगा। हार्ड रीसेट कैसे करते हैं, यहाँ पर जाएंगे सेटिंग में एंड जाने के बाद बैक करेंगे एंड यहाँ पर क्या करना है, आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पर जाएंगे आप, तो यहाँ पर आपको जाना है अकाउंट एंड बैकअप पर, और जाने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा आपको, तो यहाँ पर जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है रीसेट का, इस पर क्लिक करेंगे। एंड इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आ जाएगा temporary cloud backup, external storage backup का, और reset all setting, reset mobile net wifi network और रीसेट एक्सेसिबिलिटी सेटिंग और फैक्ट्री डाटा रीसेट। तो आपको फैक्ट्री डाटा रीसेट पे क्लिक करना होगा एंड अपने मोबाइल को क्या करना है, यहाँ से रीसेट कर देंगे। जब रीसेट कर देंगे इसके बाद जब आपका मोबाइल ओपन होगा तो उसके बाद आपके मोबाइल में जो ये प्रॉब्लम आ रही है किसी से कनेक्टेड है तो वो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो ऐसे आप अपनी प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को subscribe कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you watching in this video.